Hi friends, welcome my channel. पिछली वीडियो में हमने आपको ब्लाउज से नाप लेकर blouse cutting करना बताया था। कटिंग का वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऊपर आई बटन पर भी। अब चलिए सिलना शुरू करते हैं। तो पहले हम अपना अस्तर लेंगे। अस्तर की जो प्लेट वाली साइड है इसको हम इस तरफ रखेंगे, तो ऊपर अपना फ्रंट पार्ट बिछाएंगे और इसको मिलाकर रखेंगे ठीक से। और अब चाहें तो आप अस्तर और कपड़े दोनों पर मशीन से सिलाई लगा सकते हैं। हम यहाँ पर इसको पिन से सेट कर लेंगे। ऐसे ही हम अपने बाकी पार्ट को भी तैयार करेंगे। हम अपने आगे के दोनों पार्ट को पिन लगाकर तैयार कर लिया है। ये बैक पार्ट है, इस पर भी हमने पिन लगा ली है। चलिए मशीन पर चलकर अब इसको सिलना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम अपनी प्लेट्स बनाएंगे। तो इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे, ऐसे यहाँ से सिलाई शुरू करेंगे और यहाँ पर सिलाई को उतारते हुए एंड कर देंगे ढाल से। ऐसे ही अपनी सभी प्लेट्स बनाएंगे, बस मार्क पर ही सिलाई लगानी है। ये देखिएगा हमने प्लेट्स बना लिया है। सेम ऐसे ही हमें बैक और फ्रंट दोनों पार्ट में प्लेट्स बनानी है। ये आगे से सिलाई को हमें उतारते हुए लाना है। देखिएगा सभी प्लेट्स हमने बना ली हैं। इनमें बस अपने मार्क पर ही हमें सिलाई लगानी थी। ये एक इंच की बनाई है, आधा इंच इधर से और आधा इंच इधर से। ये बाकी प्लेट्स जो हैं वो हमने आधा इंच की बनाई है, दो पॉइंट इधर से और दो पॉइंट इधर से। देखिएगा ये बैक पार्ट में भी हमने प्लेट्स बना ली है। अब हम शोल्डर ज्वाइन करेंगे। बैक पार्ट को सीधी तरफ से रखेंगे, फ्रंट पार्ट की भी सीधी साइड अंदर करेंगे और शोल्डर पर इस तरीके से रखकर आधा इंच कपड़ा अंदर दबाते हुए और हम सिलाई लगाएंगे। ऐसे ही हम दोनों शोल्डर ज्वाइन करेंगे। पिन को हम निकालते जाएंगे। ये देखिएगा दोनों शोल्डर की सिलाई लगा ली है। अब हम आई और हुक की पट्टी लगाएंगे। तो इसको सीधी साइड से बिछाएंगे। हमारे राइट हैंड पर हुक वाली पट्टी लगती है जिसको हम अंदर फोल्ड करेंगे। ये पट्टी हमने निकाली थी अस्तर की, इसको हम डबल करेंगे। ब्लाउज की सीधी साइड ऊपर रखकर पट्टी को गले पर रखकर और दो दो पॉइंट कपड़ा अंदर दबाते हुए ये नीचे तक हम सिलाई लगाएंगे। बची पट्टी को हम कट कर देंगे। ये देखिएगा हमने सिलाई लगा ली है। अब इसको इधर साइड फोल्ड करेंगे, इसके ऊपर एक सिलाई और लगाएंगे। ये देखिएगा एक सिलाई इसके ऊपर से लगा ली है। अब हम इस पट्टी को अंदर फोल्ड करेंगे और अभी इसके ऊपर से कच्ची सिलाई एक और लगा देंगे, उसको हम बाद में हटा देंगे जब हम हुक अटैच करेंगे। ये देखिएगा हुक वाली पट्टी हमारी लग गई है। अब हम आई वाली पट्टी लगाएंगे इस साइड। तो हम इसको उल्टी साइड से रखेंगे। इसके ऊपर हमने जो कपड़े की पट्टी काटी थी उसको रखेंगे और फिर हम अस्तर को रखेंगे। और सेम वैसे ही जैसे हमने उस पट्टी पर थोड़ा कपड़ा अंदर दबाते हुए सिलाई लगाई थी, ऐसे ही हमें इस पर भी सिलाई लगानी है।
ये देखिएगा हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसको नाखून से ऐसे प्रेस करेंगे और सीधी साइड पलट देंगे। थोड़ा कपड़ा अंदर फोल्ड करते हुए ये इतना सा, और इसके ऊपर पलट कर किनारे से सिलाई लगाएंगे। ये यहाँ ये देखिएगा हमारी आई वाली पट्टी भी बन गई है। और अब हम पाइपिंग लगाएंगे। ये पाइपिंग को जोड़ेंगे। पाइपिंग को जोड़ने के लिए ये हमारा तिरछा हिस्सा है और ये सीधा हिस्सा है। हम इस दूसरी पाइपिंग का तिरछा हिस्सा सीधे हिस्से के ऊपर रखेंगे, ये इस तरीके से, और हम सिलाई लगाएंगे। ये हमने पाइपिंग में जोड़ लगा लिया है और अब हम इसको ब्लाउज में अटैच करेंगे। ये जो हमने हुक वाली पट्टी लगाई थी इधर से इसको लगाना शुरू करेंगे। तो पाइपिंग को ऐसे हम डबल फोल्ड करेंगे, ये यहाँ से नेक से रखते हुए और दो पॉइंट कपड़ा अंदर दबाते हुए पूरे नेक पर गुलाई में सिलाई लगाएंगे। तो हम सिलाई यहाँ से लगाना शुरू करेंगे। पाइपिंग को लगाते टाइम हल्का खींचना है, कपड़े को नहीं खींचेंगे, हल्का सा पाइपिंग को खींच के लगाना है। पिन को हम निकालते जाएंगे। देखिएगा हमने पाइपिंग को नेक में अटैच कर लिया है। अब हम इसको उल्टी साइड पलटेंगे। पूरे नेक पर जहाँ जहाँ गुलाई है वहाँ वहाँ हम छोटे छोटे कट लगाएंगे। ध्यान रहे हमारी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। अब इसको नाखून से ऐसे प्रेस करते हुए ये, और ये जो हमारा कपड़ा है आगे पाइपिंग का बचा हुआ, इसको अंदर फोल्ड करेंगे ये इस तरीके से। और ये जो हमारा मार्जिन है सिलाई का, इसको हम सीधा ऐसे ही रखेंगे ऊपर की साइड। मार्जिन को हमें नीचे ऐसे नहीं करना है, मार्जिन को हम ऊपर ही रखेंगे। और पाइपिंग को ऐसे फोल्ड करके ये, और हम किनारे से सिलाई लगा देंगे। अगर आप बिगनर हैं तो आप इसको सुई से कच्चा करके फिर मशीन लगा सकते हैं। देखिएगा हमने पाइपिंग बना ली है। अब हम स्लीव ज्वाइंट करेंगे। स्लीव को अस्तर से मिलाते हुए मोरी की साइड से इसको रखकर दो पॉइंट कपड़ा दबाते हुए सिलाई लगाएंगे। ऐसे ही हम दोनों स्लीव पर सिलाई हमें लगानी है। और हमें ध्यान देना होगा जो हमने स्लीव के आर्मोल में ढाल दिया था वो हमारा अस्तर और स्लीव का दोनों का ढाल एक साइड आना चाहिए। और कपड़े की सीधी साइड अंदर करके अस्तर को उसके ऊपर रखेंगे। दो पॉइंट कपड़ा अंदर दबाते हुए अस्तर और कपड़े को मिलाकर सिलाई लगाएंगे।
ये देखिएगा हमने सिलाई लगा ली है दोनों स्लीव की। अब हम इसको ऐसे खोलेंगे, खोलकर और ये नाखून से ऐसे प्रेस करते हुए और अस्तर को अंदर करेंगे इस तरीके से। ये वही लेस है जो हमने ब्लाउज के पीस में से निकाली थी। अब हम इसको यहाँ किनारे से मिलाकर रखते हुए सिलाई लगाएंगे। देखिएगा दोनों स्लीव पे लेस हमने अटैच कर ली है। अब हम इधर भी यहाँ पिन से इसको सेट करेंगे। आप चाहें तो इस पर पूरे पर सिलाई लगा सकते हैं। ऐसे ही हम दोनों पर पिन लगाएंगे। ब्लाउज को हमने सीधी साइड से बिछा लिया है। स्लीव की भी सीधी साइड अंदर करेंगे। ये जो हमने कट लगाया था ऊपर, ये देखिएगा, इस कट को हम यहाँ मिलाएंगे। ये शोल्डर की सिलाई पर इस कट को रखेंगे। हम ध्यान देंगे जो हमने स्लीव के आर्म होल में आधा इंच की गुलाई दी थी वो हिस्सा हमारा फ्रंट पार्ट में आना चाहिए
और स्लीव के बैक आर्म होल से ब्लाउज का बैक आर्म होल मैच होना चाहिए।
यहाँ से आधा इंच कपड़ा अंदर दबाते हुए पहले इधर की सिलाई लगाएंगे ये, ये, और फिर हम इधर की सिलाई लगाएंगे। यहाँ से पहले इधर की स्लीव ज्वाइन करेंगे, फिर हम इधर की स्लीव ज्वाइन करेंगे। ये देखिएगा स्लीव की सिलाई हमने लगा ली है। ऐसे ही हम अपनी दूसरी स्लीव ज्वाइन करेंगे। देखिएगा हमने दोनों स्लीव ज्वाइन कर ली हैं। अब हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे तो इसको उल्टी साइड पलटेंगे। ये, ये हमारा स्लीव का मोरी वाला मार्क है। स्लीव की मोरी से हम सिलाई लगाना शुरू करेंगे अपने चौक के मार्क पर और नीचे तक ये फिटिंग के मार्क तक सिलाई लगाएंगे। ऐसे ही हम दोनों साइड फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। ये देखिएगा हमने फिटिंग की सिलाई लगा ली है। देखिएगा दोनों फिटिंग की सिलाई हमने लगा ली है और अब हम नीचे से फोल्ड करेंगे। तो डेढ़ डेढ़ इंच हमने जो नीचे कपड़ा फोल्ड करने के लिए छोड़ा था उतना ही कपड़ा नीचे हम फोल्ड करके तुरपाई करेंगे। देखिएगा नीचे हमने ब्लाउज पर तुरपाई कर ली है और हमने काजुक भी कर लिए हैं। ब्लाउज हमारा बनके तैयार है। अगर आई और हुक लगाने में आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो इसका वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऊपर आई बटन पर भी। अगर आपको ब्लाउज की सिलाई में कोई भी दिक्कत हुई हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.